पिछले एपिसोड में हमने देखा कि वीर मोमेंट क्वीन के स्पिरिट स्टोन के पास चला जाता है और वीर मोमेंट क्वीन के स्पिरिट स्टोन को अपने हाथ में ले लेता है। जैसे ही वीर मोमेंट क्वीन के स्पिरिट स्टोन को अपने हाथ में लेता है तो उसी वक्त मोमेंट क्वीन एकदम से वीर के सामने अपेयर हो जाती हैं और वीर के सामने अपने घुटने टेक लेती हैं और वीर के सामने अपनी पूर्ण निष्ठा की शपथ लेती हैं। इसके बाद में जो मोमेंट क्वीन थी वह वीर के सी ऑफ़ सोल में चली जाती हैं और वीर मोमेंट क्वीन को अपने सी ऑफ़ सोल में लेने के बाद में काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और वीर को विश्वास नहीं होता है कि उसने ये कर दिखाया है। और वहीं दूसरी तरफ़ जैसे ही मोमेंट क्वीन वीर के सी ऑफ़ सोल में चले जाते हैं तो शेल्टर के अंदर फाइट कर रहे जितने भी सुपर एलियन थे उन्हें एहसास हो जाता है कि मोमेंट क्वीन ने जो कॉन्ट्रैक्ट इनके साथ बना रखा था वो टूट गया है और इस बारे में पता चलने के बाद में जितने भी सुपर एलियन थे वह इस शेल्टर को छोड़कर भागने लगते हैं। और माँ डायनासोर भी अपने छोटे वाले डायनासोर को बचाने के लिए एक गेट के पास चली जाती हैं और वहाँ पर जाकर उस गेट को खोलने की कोशिश करती हैं। साथ ही वीर जैसे ही स्पिरिट टेंपल से बाहर निकलता है तो वह अपने सामने के सीन को देखकर कहता है, लगता है बाहर फाइट कर रहे हैं सभी एलियनों को पता चल गया है कि मैंने शक्ति एम्परर को अपना गुलाम बना लिया है और सभी के सभी सुपर एलियन यहाँ से भाग गए हैं। चलो कोई नहीं, अब हमें रोकने के लिए यहाँ पर कोई नहीं है, अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। ऐसा कहता हुआ वीर जैसे अपना कदम आगे बढ़ाता है तो आइस फेरी वीर का रास्ता रोक लेती हैं और वीर की तरफ़ इशारे से कहती हैं, तुम्हें आज का काम कैसा लगा मेरा? यह देखकर वीर कहता है हाँ हाँ मुझे पता है कि तुमने आज मेरी मदद की है तो इसलिए मैं तुम्हें इनाम दूँगा और इसका ज़्यादा श्रेय मत लेना, मैं भी तुम्हारे साथ था। ऐसा कहता हुआ वीर अपनी जेब से एक ग्रीन कलर का क्रिस्टल आइस फेरी को देने लगता है। आइस फेरी इस क्रिस्टल को देखने के बाद में जल्दी से इस क्रिस्टल के ऊपर झपट जाती हैं और इस क्रिस्टल को ले लेती हैं। तभी वीर को एक बहुत ही जोरदार गेट के खुलने की आवाज़ आती है, जिसकी आवाज़ सुनकर वीर भी उस दिशा में देखने लगते हैं। तो वीर को वहाँ पर माँ डायनासोर एक रूम के अंदर जाती हुई नज़र आती हैं और यहाँ पर वीर चुपचाप खड़ा होकर माँ डायनासोर को देखता है। वहीं माँ डायनासोर जैसे रूम के अंदर जाती हैं तो उसे अपने छोटे डायनासोर की बॉडी वहाँ पर पड़ी हुई नज़र आती है और यहाँ पर यह छोटा जो डायनासोर था यह अभी ज़िंदा था और यह दर्द के मारे करा रहा था। इसे कराहते हुए देखकर माँ डायनासोर भी छोटे डायनासोर को देखकर रोने लगती हैं। वहीं वीर डायनासोर को देखने के लिए उनके पास जाता है और वीर दूर से ही डायनासोर की हालत को देखते हुए अपने मन में कहता है, छोटा डायनासोर पहले से ही बहुत ज़्यादा घायल था और उसे काफ़ी समय तक कोई इलाज नहीं मिला, जिसकी वजह से इसके शरीर के अंदर से काफ़ी ज़्यादा खून बह गया है और यह बहुत ही ज़्यादा नाजुक हालत में है। और जब वीर ये सोच रहा था ना तो इसी वक्त हम देखते हैं कि माँ डायनासोर अपने बच्चे को देखकर बहुत ही ज़ोर से आसमान की तरफ़ देखती हुई ज़ोर से चिल्लाती हैं और माँ डायनासोर को चिल्लाते हुए देखकर वीर भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और बड़ी बड़ी आंखों से माँ डायनासोर को देखने लगता है।
और जो माँ डायनासोर थी वह वीर की तरफ़ देखने लगती है और वीर के ऊपर बहुत ही ज़ोर से गरजती हैं। यह देखकर वीर काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और जल्दी से पीछे की तरफ़ छलांग लगाते हुए लिटिल एंजल को बुला लेता है और कहता है, लिटिल एंजल मेरी रक्षा करो, मुझे प्रोटेक्ट करो। मतलब इधर वीर ने लिटिल एंजल को बुलाया ही था, इतने में ही हम देखते हैं कि जो माँ डायनासोर थी वह वीर के सामने अपनी गर्दन झुका लेती है और जो लिटिल एंजल थी वह भी अपनी तलवार को आगे नहीं बढ़ाती हैं। और वीर समझ जाता है कि यह जो माँ डायनासोर थी इसने मेरे सामने घुटने टेक दिए हैं और यह मेरी बात मानने के लिए रेडी है। इस बात का कंफर्मेशन होने के बाद में जो वीर था वह माँ डायनासोर के सामने चला जाता है। जैसे ही वीर माँ डायनासोर के सामने जाता है तो माँ डायनासोर अपनी गर्दन को झुका लेती है और वीर से बार बार अपने बच्चे की तरफ़ इशारा करते हुए कहते हैं कि उसे बचा लो। वीर भी समझ जाता है कि यह अपने बच्चे को बचाने के लिए मेरे सामने भीख मांग रही है और वीर माँ डायनासोर को देखता हुआ अपने मन में सोचने लगता है, अगर मैं इस वक्त इन दोनों सुपर एलियनों के साथ फाइट करता हूँ तो मुझे पूरा यकीन है कि मैं इन दोनों को किल कर लूँगा और मैं दोनों सुपर एलियनों के जीनो एसेंस को हासिल करके अपने जीनो पॉइंट बढ़ा सकता हूँ। ऐसा वीर जब सोच रहा था तो इसी वक्त वीर के मन में ख्याल आता है और वीर सामने की तरफ़ बैठे हुए माँ डायनासोर से एक क्वेश्चन करता है कि अगर मैंने तुम्हारे बेटे को बचा लिया तो क्या तुम मेरी बात मानोगी और मेरे आदेशों की पालना करोगी। यह सुनकर माँ डायनासोर अपनी गर्दन हाँ में हिलाती है और यह देखकर वीर माँ डायनासोर से कहता है, वैसे भी हम दोनों ने कंधे से कंधा मिलाकर अभी अभी फाइट की है और हम दोनों साथी हैं और तुमने पहले से ही मेरे आदेशों की पालना करने के लिए हाँ कर दी है तो तुम्हारे बच्चे को न बचाने का मेरे पास कोई कारण नहीं है, इसलिए मैं तुम्हारे बच्चे को बचाऊँगा। ऐसा कहता हुआ वीर छोटे डायनासोर को बचाने के लिए हामी भर देता है और आगे बढ़ जाता है। और आगे बढ़ता हुआ वीर माँ डायनासोर से कहता है, मैं इसे बचा लूँगा, बस तुम्हें मेरे इस शेल्टर की रक्षा करनी है, ठीक है ना। यह सुनकर माँ डायनासोर पीछे से बहुत ही ज़ोर से चिल्लाती हैं और माँ डायनासोर की चिल्लाने की आवाज़ को सुनकर वीर जल्दी से छोटे डायनासोर को ठीक करने के लिए चला जाता है और उसे हील करने लगता है। और वीर थोड़ी देर इसी तरीके से हील करने के बाद में छोटे डायनासोर के पूरे घावों को भर देता है और उसकी चोटें ठीक कर लेता है। जैसे ही दोनों डायनासोर ठीक होते हैं तो वह वीर की तरफ़ देखने लगते हैं। वीर इन्हें देखता हुआ कहता है, चलो अब तुम मेरे अधीनस्थ हो तो मैं तुम्हें कुछ अच्छे से नाम दे देता हूँ। ऐसा कहता हुआ वीर कहता है, तुम्हारा नाम तो बिग ब्लैक रहेगा और छोटे वाले का नाम लिटिल ब्लैक रहेगा। और जैसे ही दोनों के दोनों डायनासोर अपना नाम सुनते हैं तो वह मुंह फाड़ कर वीर की तरफ देखने लगते हैं और अपने मन में करते होंगे कि शायद इसकी बजाय तो हमें नाम ही नहीं देते और हमारा पहले वाला नाम ही ठीक था। और यह सीन यहीं पर कट हो जाता है। अगले सीन में हम सीधे ही वीर को शेल्टर के अंदर स्पिरिट टेम्पल के वहाँ पर जो सीट थी, यानी जो ओनर की जो सीट थी उस पर बैठा हुआ था और वीर सामने की तरफ देखता हुआ सोचता है कि यार यह मोमेंट क्वीन मेरी बात क्यों नहीं मान रही है और यह मुझसे आर्ग्यूमेंट कर रही है। वहीं हम मोमेंट क्वीन को देखते हैं जो नीचे से वीर को देखती हुई कहती है, भले ही मैं तुम्हारे अधीन हूँ लेकिन फिर भी मैं तुमसे ज़्यादा पावरफुल हूँ और अगर तुमने मुझे परेशान किया और मुझसे बिना मर्जी के काम करवाया तो मैं अपने आप को उड़ा दूंगी और मरना पसंद करूंगी, मैं तुम्हारी बात नहीं मानूंगी। इस बात को सुनकर वीर चौड़ी चौड़ी आंखों से मोमेंट क्वीन की तरफ देखने लगता है और वीर को यहाँ पर बातों ही बातों में पता चलता है कि जो मोमेंट क्वीन है वह वास्तव में इम्पीरियल स्पिरिट हैं। और वीर को जैसे यह बात याद आती है तो वीर को समझ में आ जाता है कि जो मोमेंट क्वीन है वह इवोल्यूशनरी बीट लेवल की हैं, यानी कि वह बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हैं। और वीर को यह समझ में आ जाता है कि जब वीर मोमेंट क्वीन को बुलाने के लिए अपने सी ऑफ सोल को ऑर्डर देता है तो मोमेंट क्वीन अपने अंदर की पावर का यूज करती हैं और वीर के रिक्वेस्ट या वीर के ऑर्डर को रिजेक्ट कर सकती हैं क्योंकि वह उससे ज़्यादा पावरफुल हैं। यह बात जैसे ही वीर को समझ में आ जाती है तो वीर एक चीज़ और समझ जाता है कि वीर इस वक्त सुपर जीन पॉइंटों के पीछे पड़ा हुआ है। यह सुपर जीन पॉइंट वास्तव में उसी इवोल्यूशन बॉडी को हासिल करने में इस्तेमाल होता है जो इस वक्त मोमेंट क्वीन को हासिल है। वो बॉडी पावरफुल बॉडी इवोल्यूशन वाली जो बॉडी है वह जो मोमेंट क्वीन है उसके पास है। यह सब कुछ जानने के बाद में बड़ी बड़ी आंखों से वीर मोमेंट क्वीन को देखने लगता है और यहाँ पर जो मोमेंट क्वीन थी वह वीर के सामने उसकी हेल्प करने के लिए कुछ शर्तें रखती हैं और यह शर्तें सुनने के बाद में वीर जो था वह मोमेंट क्वीन की तरफ देखने लगता है और वीर को एक बात तो समझ में आ जाती है कि जो मोमेंट क्वीन है वह पूरी तरीके से उसकी बात नहीं मानेगी और वीर को उसकी आंखों में देखने के बाद में यह भी पता चल जाता है कि वह पूरी तरीके से दृढ़ निश्चित है और वह जब तक वीर को अपनी शर्तों पर राजी नहीं कर लेती वह वीर की बात नहीं मानेगी। और वीर मोमेंट क्वीन के फेस को फटने के बाद में यह सब कुछ समझ जाता है और यह सीन और यह एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। आपको एपिसोड पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ऑन कर लेना और साथ ही आप वीडियो कहाँ से देख रहे हैं उसके बारे में भी कमेंट करके बताओ और आपको एपिसोड कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट कमेंट करोगे तभी तो पता चलेगा ना।